नमस्कार दोस्तों, आप सभी को छठी मैया की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम आपके लिए बहुत ही सुंदर कथा लेकर आए हैं, तो आइए सुनते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक बुढ़ी अम्मा रहती थीं, जो छठी मैया की परम भक्त थीं। हर साल वह पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ छठी मैया का व्रत करती थीं। उनके परिवार में उनका एक बेटा और बहू भी थे। बेटा तो अपनी माँ की पूजा और भक्ति को आदर की दृष्टि से देखता था, लेकिन बहू नई पीढ़ी की थी और वह पूजा पाठ तथा व्रत त्योहारों पर विश्वास नहीं करती थी। एक दिन बुढ़ी अम्मा छठ पूजा की तैयारियों में जुटी हुई थीं। उन्होंने व्रत के लिए जरूरी सारा सामान इकट्ठा किया और नदी किनारे घाट पर जाने की तैयारी करने लगी। तभी उनकी बहू उनके पास आकर हंसते हुए बोली, अम्मा, ये सब क्या कर रही हो? अब तो जमाना बहुत आगे बढ़ गया है, लोग अंतरिक्ष में पहुंच रहे हैं और आप आज भी इन पुराने रिवाजों में विश्वास कर रही हैं। यह सब अंधविश्वास है अम्मा, आजकल कोई भूखा प्यासा रहकर खुद को तकलीफ नहीं देता। बुढ़ी अम्मा ने उसकी बातें सुनी और हल्की सी मुस्कुराई। उन्होंने प्यार से बहू को समझाया, बहू, ये अंधविश्वास नहीं है, ये तो भक्ति और आस्था का प्रतीक है। मैं भी एक समय में संतान सुख से वंचित थी, तब मैंने छठी मैया का व्रत किया और उनकी कृपा से मुझे संतान की प्राप्ति हुई। तुम्हारा पति उन्हीं का प्रसाद है, इसलिए मैं यह व्रत हर साल करती हूँ ताकि छठी मैया का आशीर्वाद हम पर बना रहे। यदि तुम भी मन से व्रत करोगी तो मैया तुम्हारी भी मनोकामना पूरी करेंगी। लेकिन बहू ने उनकी बातों को हल्के में लेते हुए कहा, अम्मा, मुझे किसी व्रत पूजा में विश्वास नहीं है। मुझे सब कुछ मिल गया है, सुंदर पति, खुशहाल जीवन, धन संपत्ति। मैं इन ढोंग ढकोसलों में अपना समय बर्बाद नहीं करने वाली। यह कहकर वह वहां से चली गई। बुढ़ी अम्मा दुखी तो हुई, लेकिन उन्होंने बहू के स्वभाव को समझकर अपनी पूजा की तैयारियों में जुटी रहीं। उनके बेटे ने भी बहू को समझाया कि भले ही वह पूजा न करे, लेकिन मां के व्रत में व्यवधान न डाले और उनका आदर करे। आखिरकार छठ पूजा का दिन आ गया और सभी लोग नदी किनारे घाट पर एकत्रित हुए। बुढ़ी अम्मा अपने बेटे और बहू को भी साथ ले गईं। घाट पर पहुंचने के बाद बहू ने देखा कि सभी लोग भक्तिभाव से पूजा कर रहे हैं, परंतु बहू का मन पूजा में न लगा और वह वहां से मेले में घूमने चली गई। मेले में घूमते घूमते वह एक हलवाई के पास जा पहुंची और वहां स्वादिष्ट पकवानों का आनंद लेने लगी। इस बीच उसका पति उसे खोजने लगा। जब उसने अपनी पत्नी को हलवाई के पास देखा तो उसे वहां से पूजा में बैठने के लिए कहा, लेकिन वह झुंझलाकर बोली, मुझे इस पूजा पाठ में कोई दिलचस्पी नहीं है, आप ही बैठे वहां, मैं तो मेले का आनंद लूंगी। यह सुनकर उसका पति वहां से दुखी मन से चला गया और छठ पूजा के लिए नदी में स्नान करने पहुंचा। जैसे ही उसने डुबकी लगाई, वह अचानक पानी में डूबने लगा और जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाने लगा, लेकिन किसी को भी उसकी आवाज सुनाई नहीं दी। कुछ देर बाद घाट पर एक शोर मच गया कि नदी में कोई व्यक्ति डूब रहा है। जब बुढ़ी अम्मा को यह खबर मिली तो उनके होश उड़ गए। उन्होंने देखा कि उनका बेटा नदी में डूब रहा है। वह अपनी संतान को इस स्थिति में देख बुरी तरह रोने लगी और छठी मैया से प्रार्थना करने लगी, हे माँ, मुझसे कौन सी भूल हो गई जो तुमने मेरी गोद सूनी कर दी? यदि मुझसे कोई गलती हो गई है तो उसकी सजा मेरे बेटे को मत दो। हे छठी मैया, मेरी पुकार सुनो और मेरे बेटे की रक्षा करो। बुढ़ी अम्मा की पुकार सुनते ही घाट पर खड़े सभी लोग भी छठी मैया का स्मरण करने लगे और उनसे मदद की प्रार्थना करने लगे। दूसरी ओर जैसे ही बहू ने यह सुना कि उसका पति डूब गया है, वह भी हड़बड़ाते हुए घाट पर दौड़ी दौड़ी आई। उसने देखा कि उसकी सास रो रही है और लोगों का जमावड़ा लगा हुआ है। यह दृश्य देखकर उसे गहरा धक्का लगा। उसके भीतर पश्चाताप की भावना जागृत हुई और वह जोर जोर से रोते हुए छठी मैया को याद करने लगी। तभी अचानक नदी में से एक तेज लहर उठी और उसी लहर के साथ बुढ़ी अम्मा का बेटा बाहर आ गया। यह चमत्कार देखकर घाट पर खड़े सभी लोग हैरान रह गए। बुढ़ी अम्मा ने बेटे को जीवित देखकर छठी मैया का धन्यवाद किया और खुशी से रोने लगी। बहू भी खुशी से झूम उठी और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। वह बुढ़ी अम्मा के पैरों पर गिर पड़ी और उनसे माफी मांगने लगी। तभी तेज गर्जना के साथ छठी मैया प्रकट हुई और बोली, हे वत्स, मैं अपने भक्तों का कभी अनिष्ट नहीं होने देती। तुम्हारे पुत्र को मैंने इसलिए डुबाया ताकि तुम्हारी बहू के अज्ञान का पर्दा हट सके। मैं सदा अपने भक्तों की रक्षा करती हूँ और उनकी मनोकामना पूर्ण करती हूँ। यदि कोई भक्त सच्चे मन से मेरी पूजा करता है तो मैं उसे आशीर्वाद प्रदान करती हूँ। यह कहकर छठी मैया अंतर्ध्यान हो गईं। इस अद्भुत घटना के बाद बुढ़ी अम्मा की बहू ने भी छठी मैया में अपनी पूरी आस्था रखी और हर साल श्रद्धा और भक्ति के साथ छठ व्रत करने लगी। छठ घाट पर उपस्थित सभी लोगों ने छठी मैया की जय जयकार की और इस घटना से सबके हृदय में भक्ति का दीप प्रज्वलित हो गया।